हेलो थ्रीन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो। अगर आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए तो चलो फटाक से पहले लाइक कर दो जल्दी से। हाँ हाँ comment भी कर ही देना ध्यान से, अभी जाओ अभी कर दो कुछ ना कुछ comment. एक दूसरे को चाहो तो गालियाँ भी दे सकते हो। सब्सक्राइब ध्यान से कर लेना कि यही तो रियल मोटिवेशन है, सब्सक्राइब, ठीक है। और शेयर करते हुए किसी के मुंह पे भी तुम वीडियो फेंक के मार सकते हो। जिससे दोस्ती अच्छी बात है, जिससे दोस्ती नहीं भी है उसे भी फेंक के मारो, हर जगह जाके फैला डालो, ठीक है। आते हैं अपन लोग एपिसोड पे। तो स्पेशल एपिसोड को मैंने कल ख़त्म कर दिया था, तो आप लोगों का क्लियर हो गया होगा कि जॉन के बेटा बेटी कैसे स्ट्रांग हुए, उनके मास्टर कौन थे और बाकी सभी लोग कौन थे, ठीक है ना। तो अब आते हैं नोबल के एपिसोड पे, और मैं बता देता हूँ नोबल का पिछला एपिसोड। तो नोबल के पिछले एपिसोड में हम लोगों ने देखा था कि जोयान और बाकी सभी लोग डाउडी कॉन्टिनेंट को छोड़कर डुइकी कॉन्टिनेंट की तरफ निकल गए थे, जहाँ पे जॉन ने रास्ते में व्हाइट ड्रैगन के साथ कुछ छेड़खानियाँ की थी। इसके बाद जोयान उसे स्ट्रांग होने का मंत्र देकर यानी कोड देकर बाहर आ जाता है। दूसरी तरफ ब्लड बुल भी काफ़ी उदास था जॉन से हार जाने के बाद कि साला उसका टाइम भी बर्बाद हुआ, इंजर्ड भी हो गया और रेपुटेशन भी गई। जिसके बाद हमें जॉन दिखाया जाता है जो कि डुइकी कॉन्टिनेंट में पहुंचता है, तो सभी लोग काफ़ी हैरान होते हैं। और डुइकी कॉन्टिनेंट में पहुंचने के बाद जॉन सबसे पहले अपने छोरे और छोरी के ऊपर अटैक कर देता है, जो देखकर वो लोग काफ़ी डर जाते हैं। लेकिन जियो जियो तो तुरंत ही गुस्से में खड़े होकर कहती है, फादर आप हम पे अटैक क्यों कर रहे हो? ऑब्वियसली यार ब्लड लाइन के कारण वो समझ गई थी। दूसरी तरफ जॉन अपने बेटा बेटी को स्ट्रॉन्ग देखकर काफ़ी हैरान होता है कि साला ये भी डाउडी में पहुंच गए, तो डाउडी कॉन्टिनेंट में क्यों नहीं आए। दूसरी तरफ एक ओल्ड मैन को भी जॉन देखता है जो कि ऑब्वियसली जियो जुआन थे। जिसके बाद जॉन उन्हें कुछ चीज़ें बताता है, बातचीत करता है, जियो मैंसन में आता है, अपनी कोई को स्प्रेड करता है, लोगों की पावर को बढ़ाता है, जियो मैंसन को स्ट्रॉन्ग करता है। और डाउडी कॉन्टिनेंट से इतनी दूर आने के बाद जॉन यहाँ एक साल रहने का फैसला करता है और अलग अलग जगहों को घूमता है। जॉन के फादर तो जॉन को देखकर इमोशनल हो गए होते हैं। और भी हमने काफ़ी सारी चीज़ें देखी थी, जहां हमने जिया जैंग हुई की ठड़क ठड़कपन वाली हरकतें भी देखी थी। जिसके बाद हमने देखा था जॉन अपने बच्चों को कल्टीवेशन में मदद करता है, सवालों के काफ़ी जवाब देता है। साथ ही जॉन ने उनकी डायरेक्ट कोई मदद नहीं की थी, क्योंकि जॉन को पता था कि कल्टीवेशन का जो पाथ होता है वो अपने दम पे ही बिल्ड किया जाता है, तो खुद मेहनत करो और खुद कमाओ। जिसके बाद वो एपिसोड मैंने वहीं एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। यहाँ पे जॉन को उम्मीद थी कि उसके बच्चे आउटर चीज़ों पर ट्रस्ट करके पावर बढ़ाने के बजाय कल्टीवेशन के साथ साथ स्ट्रॉन्ग पाथ पर भरोसा करेंगे और स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ सकते हैं। साथ ही इस टाइम के दौरान जोजो और जियोलिन दोनों के ही पास पावरफुल फ्लेमें थी, तो जॉन उन्हें फ्लेम को कंट्रोल करना और यूज़ करना सिखाता है। जहाँ जियो जियो तो कालीन की तरह थी, जिसका बिहेवियर थोड़ा सा एटीट्यूड ईगो वाला और हर चीज़ के लिए खुद पर डिपेंड रहने वाला था। साथ ही उसका कल्टीवेशन जो पाथ और मेथड था वो जॉन से काफ़ी अलग था। लेकिन एक चीज़ अभी भी जॉन से मिलती जुलती थी, यानी कि जियो जियो के पास अभी भी एक स्ट्रॉन्ग पावर और स्पिरिचुअल पावर थी। इसलिए जो यान जियो जियो को cold sky chill, great heaven, divine anger जैसे पावरफुल बैटल स्किल सिखा देता है। हालांकि उसकी प्रेजेंट टाइम की पावर के साथ इन बैटल स्किल को ट्रू लेवल पर शो करना तो अभी भी काफ़ी मुश्किल था, लेकिन वो धीरे धीरे इन्हें स्ट्रॉन्ग कर सकती थी। दूसरी तरफ जियोलिन तो जो यान के जैसा होता है और उसका कल्टीवेशन मेथड भी काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव और स्ट्रेट था, इसलिए जोयान जियोलिन को yellow spring divine anger, yellow spring palm और येलो स्प्रिंग और येलो स्प्रिंग पाम अटैक का पूरा सेट सिखाता है। साथ ही जॉन अपनी powerful technique thousand feet shadowless भी उसे सिखाता है। हालांकि जॉन को लग रहा था कि जियोलिन को सीखने में काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन वास्तव में जियोलिन की जो समझ थी वो यूनर की तरह ही सरप्राइजिंग और तेज थी। वो वन स्टार डाउडी की पावर के साथ भी थाउजेंड फीट हैवी जॉन रूलर को लगभग आधा समझ गया होता है, लेकिन इसे पूरी तरीके से शो करना उसके लिए अभी भी जल्दबाजी थी। जो यान ने किंग मुहिर और जैनी को दोनों ही बच्चों से नहीं मिलवाया था और इसकी जरूरत भी नहीं थी, क्योंकि हर किसी की एक इमोशनल लाइफ और वर्ल्ड था। साथ ही ये सभी लोग समझदार भी थे और किंग मुहिर और जैनी भी जॉन के इरादे समझती थी, इसलिए वो सभी लोग इस कॉन्टिनेंट को विजिट करने के लिए बाहर चले जाते हैं और जॉन अपना ज़्यादातर टाइम अपने बच्चों के साथ बिता रहा होता है। तभी जोलिन जॉन से तुरंत कहता, फादर क्या आपको लगता है कि मेरे लिए अपने रूलर को इस तरीके से चलाना सही है? साथ ही जियोलिन अपनी चौड़ी छाती लेकर अपने हैवी जॉन रूलर को स्लैश कर रहा होता है और उसके पूरी बॉडी में पसीने की बूंदें टपक रही होती हैं। तभी जॉन तुरंत कहता है, ठीक है, ये अभी भी बहुत अच्छा है, हालांकि आपने थाउजेंड फीट हैवी जॉन रूलर को समझ लिया है, लेकिन आपके प्रेजेंट टाइम की पावर अभी काफ़ी कम है और आप इस बैटल पावर को शो नहीं कर सकते। लेकिन आप अगर पर्याप्त स्ट्रांग होने तक वेट करते हैं तो आप इसे शो करने में कैपेबल होंगे। और जियो लेन जो यान से तारीफ पाने के बाद काफ़ी सेटिस्फाइड होता है, क्योंकि इसके अलावा तो उसे अब और कुछ नहीं चाहिए था। हालांकि तभी जो जुआन वहाँ पे आते हुए कहते हैं, ये दोनों लड़के तो वास्तव में मुझसे भी काफ़ी अच्छे हैं, और हंसते हुए बगल में आ जाते हैं। साथ ही यहाँ पे पहाड़ी की पीक के ऊपर बादलों से घिरे इस ट्रेनिंग ग्राउंड में काफ़ी रिलैक्स भी ये फील कर होते हैं। हालांकि तभी जियोलिन तुरंत ही जो जुआन को रिस्पेक्टेडली ग्रीट करता है। साथ ही एंसेस्टर जो जुआन से जियो जियो और जियोलिन को भी अपने कल्टीवेशन में काफ़ी ज़्यादा गाइडेंस मिला हुआ होता है, इसलिए ये लोग जो जुआन से मिलते हुए काफ़ी ज़्यादा पोलाइट हुआ करते थे। तभी जो जुआन तुरंत कहते हैं, आपको कल्टीवेशन कंटिन्यू रखना चाहिए, मैं बस आपके फादर के साथ कुछ बातचीत करना चाहता हूँ। और ऐसा कहते हुए वो जियो जियो और जियोलिन की तरफ देखते हैं, जो सुनकर वो दोनों ही अपना चेहरा तुरंत ही हिलाते हुए अपना कल्टीवेशन स्टार्ट कर देते हैं और वो बैटल स्किल्स चलाने लगते हैं जो जियान ने उन्हें सिखाए थे। तभी जियान कहता है, एंसेस्टर आप मेरे साथ क्या बातचीत करना चाहते हैं? साथ ही जियान यहाँ पे थोड़ा सा क्यूरियस भी होता है कि एंसेस्टर जो जुआन ने डाउडी में ब्रेक थ्रू करने के बाद डुइकी कॉन्टिनेंट में रहना क्यों चुना और वो डाउडी कॉन्टिनेंट में क्यों नहीं आए। तभी जो जुआन तुरंत ही कहते हैं, जो यान तुम मेरे साथ चलने के बाद ये चीज़ें समझ जाओगे। साथ ही जो जुआन काफ़ी मिस्टीरियस लग रहे होते हैं। साथ ही जुआन ने वैसे भी ये जो स्किल्स इन बच्चों को सिखाए थे वो इनको कुछ टाइम तक प्रैक्टिस कराने के लिए काफ़ी थे, इसलिए जॉन उन दोनों की तरफ देखते हुए सिर हिलाता है और जो जुआन के साथ चोटी से गायब हो जाता है। जिसके बाद जो यान बीस्ट माउंटेन में अपेयर होता है, जहाँ पे जुआन की हेवनली फ्लेम स्क्वायर भी होती है, जहाँ एक बार जोयान ने हुन को सील कर दिया था, कोई भी यहाँ पे एंटर नहीं कर सकता। और जियो यान और जो जुआन वहाँ पे अपेयर होते हैं। स्क्वायर में अब कोई भी हेवनली फ्लेम नहीं थी। साथ ही आसपास का एरिया भी काफ़ी उजाड़ हो गया था और कांटों से ढका हुआ था, जैसे इसने अपने एरिया को खो दिया हो। हालांकि ये एरिया उजाड़ है ये कोई मुद्दे की बात नहीं थी। मुद्दे की बात यह थी कि स्ट्रेंथ यानी हेवनली फायर स्क्वायर में यहाँ पे हुन त्याहांडी को सील किया गया है।
साथ ही जॉन उसके बारे में जरा सा भी टेंशन में नहीं था, क्योंकि भले ही अब वो इस सील को ब्रेक भी कर दे, जॉन को उसके ऊपर एक्शन लेने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि डाउडी की पावर अब जॉन की नज़र में कुछ भी नहीं थी। साथ ही जॉन थोड़ा क्यूरियस भी होता कि अगर हुन तियांडी अभी भी यहाँ पर है तो वो उसे देखना चाहता था। तभी जॉन कहते हैं क्या उसकी सोल पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुकी है। और इसके बाद जॉन अपने हेवनली फ्लेम स्क्वायर को फील करता है। जॉन ने फील किया था इसमें उसकी कोई भी ब्रीथ नहीं थी और जॉन को पता था कि ये बात सच नहीं होनी चाहिए। आखिरकार केवल कुछ सौ दो सौ साल उसको अपनी सोल को पूरी तरीके से खोने के लिए अभी भी काफ़ी नहीं होंगे। तभी जो जॉन कहते हैं अब जब मैं ड्यूकी कॉन्टिनेंट में लौटा तो मैं डाउडी लेवल पर पहुंच गया था और मुझे कुछ अजीब सा ऑरा महसूस हुआ, जैसे वो जानबूझकर मुझे यहाँ बुला रहे हों। साथ ही वो काफ़ी तेज थे, उन्होंने मुझसे लड़ने की जहमत नहीं उठाई, जिससे मुझे वास्तव में इग्नोर फील हो रहा था। साथ ही मैं एक ऐसी पावर को फील कर सकता था जो मुझे आसानी से मार सकती थी। साथ ही बाद में मुझे पता चला कि स्ट्रेंज फायर स्क्वायर में जो बंदा सील है वो सोल एम्परर है, हुन तियांडी। मैं हमेशा इसके बारे में सोचता रहा हूँ। साथ ही मुझे हमेशा यही डर था कि कोई ना कोई डिजास्टर हो सकता है। यही एक रीज़न है कि मैंने डाउडी कॉन्टिनेंट को चूज़ नहीं किया। मुझे डर था कि ड्यूकी कॉन्टिनेंट में इन दोनों बच्चों के साथ कुछ गलत ना हो, वो अपनी पावर के साथ इसे नहीं संभाल पाएंगे। साथ ही ऐसा कहते हुए जो जॉन काफ़ी सीरियस होते हैं, जो सुनकर जॉन भी हैरान रह जाता है। जॉन को पता था कि इस स्क्वायर के अंदर हुन तियांडी की सोल को सील कर दिया गया था और टाइम के साथ ही साथ उसकी सोल धीरे धीरे वीक होते हुए लगभग खत्म हो जानी चाहिए। और एंसेस्टर जो जॉन का मतलब था कि किसी पावरफुल पर्सन ने हुन तियांडी को बचाया है। जो यान को इस बात पे भरोसा नहीं हो रहा होता, आखिरकार ऐसा कौन कर सकता है। साथ ही अगर किसी ने ऐसा किया तो उसकी पावर डाउडी के ऊपर होनी चाहिए। हालांकि किसी पावरफुल पर्सन के लिए सील ब्रेक करना तो आसान था, लेकिन हुन तियांडी जो कि बेकार हो चुका होगा और उसकी सोल काफी हद तक डिस्ट्रॉय हो चुकी होगी, उसे बचाने का क्या ही फायदा था। कोई इतनी परेशानी उसके लिए क्यों उठाएगा। तभी जो जॉन कहते हैं मुझे यकीन नहीं है, क्योंकि मैं इन लोगों के ओरिजिन को समझने के लिए अभी बहुत वीक हूँ। मुझे नहीं पता कि वो अभी भी ड्यूकी कॉन्टिनेंट में है या नहीं। और सिर हिलाते हुए जॉन से कहते तो जॉन अलग अलग पॉसिबिलिटीज और चीज़ों के बारे में सोचने लगता है और कुछ देर तक सोचने के बाद जॉन अपना सिर हिलाता है। इस बात में तो कोई शक नहीं था कि जो जॉन इस कॉन्टिनेंट में बाकी लोगों के कंपेरिजन में सबसे स्ट्रॉन्ग थे, क्योंकि जॉन जैसे ही ड्यूकी कॉन्टिनेंट में आया था उसने कॉन्टिनेंट को सी स्कैन किया था। साथ ही अदर कॉन्टिनेंट और सी को भी जॉन ने स्कैन किया था ड्यूकी कॉन्टिनेंट को छोड़कर। वो सभी काफ़ी उजाड़ एरिया थे, हालांकि उनमें काफ़ी सारी टाइप थी, लेकिन उनकी गति और स्पीड और कल्टीवेशन काफ़ी स्लो था। साथ ही उनको ड्यूकी कॉन्टिनेंट में एंसेस्टर जो जुआन, जियो जियो और जियो लिन के अलावा कोई भी पावरफुल डाउडी फील नहीं हुआ। और अगर किसी ने हुनतियांडी को बचाया है और जियो जियान को भी पावरफुल प्रेशर फील कराया तो केवल फाइव स्टार डाउडी लेवल का वॉरियर ही ऐसा कर सकता है। लेकिन अभी भी क्वेश्चन वही था कि उसे बचाया किसने और बचाया क्यों। साथ ही जॉन को भी यहाँ पे थोड़ा सा रिग्रेट हो रहा होता है कि उस टाइम पे उसने उसे पूरी तरीके से क्यों नहीं मार दिया। हालांकि उस टाइम पे हुनतियांडी को मारना जॉन को पता था कि नामुमकिन था और यही एक रीज़न था कि उसने उसे सील किया था, क्योंकि हुनतियांडी ने भी डाउडी को ब्रेक थ्रू किया था। साथ ही हुनतियांडी के कारण ड्यूकी कॉन्टिनेंट में कितना बड़ा डिजास्टर हुआ था, तो जॉन बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि वो बंदा बचे। तभी जॉन कहता ठीक है, भले ही हुनतियांडी जिंदा है, वो हमारे लिए कोई भी खतरा पैदा नहीं करेगा, इसलिए एंसेस्टर आपको चिंता करने की कोई जरूरत नहीं। काफ़ी देर तक सोचने और ढूंढने के बाद भी जॉन को कोई सुराग नहीं मिला था।
जिससे जॉन इन चीज़ों का पता लगा सकता था। साथ ही अगर हुनतियांडी जिंदा भी है तो भला वो जॉन का क्या ही बिगाड़ पाएगा। लेकिन हाँ, डुइकी कॉन्टिनेंट को अभी भी उससे अलर्ट रहने की जरूरत थी, क्योंकि अगर वो वास्तव में जिंदा होता है तो डुइकी कॉन्टिनेंट से नाराज होगा और डुइकी कॉन्टिनेंट को जरूरी नुकसान पहुंचाएगा। जो सुनकर जियो जॉन भी अपना सिर हिलाते हैं, क्योंकि इस तरीके की चीज़ की जितनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो सके उससे बचना ही चाहिए। और क्योंकि खतरा हर जगह और हर टाइम पर मौजूद है, तो केवल स्ट्रांग रहकर ही और बनकर ही इन चीज़ों से बचा जा सकता था। साथ ही जो जुआन और दोनों बच्चों के साथ ही साथ डुइकी कॉन्टिनेंट के बाकी लोगों को भी धीरे धीरे स्ट्रांग होने के लिए टाइम की ज़रूरत थी। तभी जुआन जो जुआन के साथ बीस्ट माउंटेन को छोड़ देता है और जियो क्लेन में वापस नहीं आता, बल्कि जॉन को एक पर्सन की अचानक ही याद आती है और कुछ ऐसे लोग थे जिनके लिए जॉन अभी भी अपने दिल में थोड़ा सा एहसान फील करता था। जिसके बाद जॉन एक ऐसी जगह पे आ जाता है जो काफ़ी ज़्यादा एशियंट लग रही होती है। साथ ही हुनतियांडी की फाइट के बाद ये जगह टूट फूट कर वीरान हो गई थी, लेकिन इस जगह पर काफ़ी प्यारे प्यारे फूल लगे हुए होते हैं जिसकी प्यारी सी स्मेल चारों तरफ फैल रही होती है और ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने इनकी काफ़ी अच्छी देखभाल की हो। साथ ही इन फूल के पौधों के बीच में एक काफ़ी सुंदर फिगर होती है जिसके हाथ में एक छोटी सी केटली होती है और वो ब्लू कलर की मिस्ट से घिरी हुई होती है और ब्लू कलर के कपड़े पहने हुए होते हैं। साथ ही ग्रीन कलर की केटली को लेकर वो धीरे धीरे इन पौधों में पानी डाल रही थी। साथ ही पानी में भीगने के बाद ये फ्लावर्स पानी में भीगने के बाद और भी ब्यूटीफुल होते जा रहे होते हैं, लेकिन पानी डालने वाले पर्सन जितने सुंदर अभी भी नहीं थे। साथ ही उसी लड़की के पीछे बाले पवेलियन में अचानक ही जो याना पैर होता है जो दूर से उस लड़की को देख रहा होता है, लेकिन उस लड़की ने अब तक पीछे मुड़कर नहीं देखा था। साथ ही उसके चेहरे पे काफी ज्यादा शांत इंप्रेशन होते हैं, काफी उदास, जैसे उसने लाइफ में काफी सारी चीजों को फेस किया हो, काफी अप एंड डाउन्स को। हालांकि तभी एक आवाज आती है, फ्लावर सेक्ट में घुसने की किसने हिम्मत की। और इतना कहने के बाद एक तेज श्रॉड एनर्जी जो यान की तरफ बढ़ती है, लेकिन जॉन स्माइल करते हुए उस श्रॉड एनर्जी को दो हाथ से पकड़कर फेंक देता है और स्माइल करते हुए मुड़ता है। तो जो यान तलवार चलाने वाले पर्सन के चेहरे को देखता है, जो देखकर वो तलवार चलाने वाला पर्सन तुरंत ही अपनी तलवार को पीछे कर लेता है और तुरंत ही शौक रह जाता है और थोड़ी देर बाद झिझकते हुए कहता है, जियो जियो यान। तभी जॉन कहता है, बहुत दिन हो गए नायलान यारान, तुम्हें नहीं देखा। और जॉन स्माइल कर रहा होता है। साथ ही कुछ टाइम के बाद जॉन वास्तव में अब ऐसे लेवल तक पहुंच गया था जिसके बारे में तो वो सोच भी नहीं सकती थी, और केवल एक एग्रीमेंट ही था जिसने जॉन को वास्तव में इस लेवल तक पहुंचाने के लिए मजबूर कर दिया था। तभी जॉन कहता है, उस टाइम पे तुमने जो कुछ भी किया उसके लिए मैं तुम्हें बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। और इतना कहने के बाद जॉन नायलान यारान से चाय के कप को ले लेता है। दोस्तों नायलान यारान जब ये सुनती है तो एक पल के लिए शौक रह जाती है और इसके बाद एम्बेरस होते हुए स्माइल करती है, क्योंकि वास्तव में उस साल उसने काफ़ी बड़े बड़े बखेड़े खड़े कर दिए थे, लेकिन अब उसे बिल्कुल भी इस बात की परवाह नहीं थी। साथ ही जॉन की बात को सुनते उसके पास कहने के लिए भी कुछ नहीं था, लेकिन तभी एक नाराजगी भरी आवाज़ आती है, अगर आप यहाँ पे दूसरों का मजाक उड़ाने के लिए आए हैं तो मुझे लगता है कि आपको यहाँ से चला जाना चाहिए। जो सुनकर तो जॉन तुरंत ही कहता है, मैं इतने लॉन्ग टाइम से दूर हूँ, क्या तुम्हें मेरी बिल्कुल भी याद नहीं आती? और इतना कहते हुए जॉन तुरंत ही चाय का एक कड़वा घूंट लेता है और तुरंत ही कहता है, यूनियन, जो देखकर यूनियन तुरंत ही कहती है, तुम दूसरे के हस्बैंड हो और अगर मैं तुम्हें हर रात याद करूंगी तो क्या ये मेरी होलीनेस को बर्बाद नहीं करेगा? तुम क्या चाहते हो मैं खुद को धोखा दूं? और ऐसा कहते हुए यूनियन मुर्ग जाती है और जॉन की तरफ पीठ कर लेती है। तभी जॉन तुरंत ही अपने हाथ के कप को नीचे रखता है और हाथों को पोंछते हुए सीधा ही यूनियन की तरफ चल देता है, जो कि अभी भी पहले की जैसी ही थी। सत्य इतने सारे टाइम को फेस करने के बाद शायद अब वो हर एक चीज़ को झेलने के लायक भी बन गई थी। तभी जॉन कहता है वो मैं मैं वो जॉन को समझ नहीं आ रहा होता कि वो क्या कहे। यूनियन का सामना करते हुए तो जॉन इमोशनली हकलाने लगता है। आखिरकार जो यान के दिल में यूनियन के लिए तो काफ़ी सारे थॉट थे, क्योंकि यूनसेन के साथ फाइट के बाद जो यान ने यूनलैंड सेक्ट को पूरी तरीके से तबाह कर दिया था। साथ ही यूनलैंड सेक्ट को यूनियन ने चूज किया था उसके और यूनलैंड सेक्ट के बीच में। हालांकि जो यान जानता था कि यूनियन के दिल में यूनलैंड सेक्ट के लिए काफ़ी सारी फीलिंग्स थी, लेकिन यूनियन ने कभी भी जॉन को चूज नहीं किया, जिसका मतलब था कि वो जॉन को पसंद नहीं करती। लेकिन अब जो यान जो कि काफ़ी चीज़ों को देख चुका था, उसे समझ में आ गया था कि उस टाइम पे यूनियन अपने स्ट्रिक्ट बिहेवियर के लिए नहीं बल्कि खुद पर डिपेंड रहने के लिए ऐसा कर रही थी। आखिरकार वो एक स्ट्रॉन्ग लेडी है और वो अपने क्लेन के लिए अपना सब कुछ सेक्रीफाइस करने को भी तैयार थी, और यही एक रीज़न था कि उसने जो यान को भी खो दिया था। हालांकि जब ये दोनों बात कर रहे होते हैं, नायलान यारान चुपचाप यहाँ से निकल जाती है। साथ ही यहाँ पे यूनियन और जो यान ही होते हैं जिनके दिलों में अभी भी काफ़ी सारी क्वेश्चंस थे और काफ़ी कड़वाहट और फाइट भी थी। तो उन सभी बातों को एक दूसरे के सामने रखकर एक दूसरे को समझने और समझाने का टाइम था। तभी यूनियन कहती है, मुझे पता था कि उस दिन मैंने तुम्हें नहीं बताया, मैंने उस टाइम पे संकोच किया, मैंने तुम्हें चूज नहीं किया, मुझे ये भी विश्वास था कि तुम अनसक्सेसफुल हो जाओगे, लेकिन अब मुझे इस बात पे रिग्रेट है। और ऐसा कहते हुए मुयर आई मीन यूनियन अचानक ही रोने लगती है। आखिरकार जो यान ये वो नाम था जो उसके दिल से कभी भी नहीं मिट सकता था। साथ ही उसने इस नाम को इतने सालों में चाहे जितनी बार भी भुलाने की कोशिश की हो, उतना ही उसे ये नाम याद आया था, जिससे उसे फील हुआ था कि अगर किसी को भूलना है तो सच में उसकी कोशिश करना काफ़ी मुश्किल है। तब यान कहता है, यूनियन इस चीज़ के लिए मैं तुम्हें दोष नहीं देता, अगर मैं तुम्हारी जगह होता और तुम मेरी जगह तो ऑब्वियसली मैं भी अपने सेक्ट को ही चूज करता, तो ना तुम गलत थी और ना मैं। गलत बात बस यही थी कि हमें कभी मिलना ही नहीं चाहिए था और वारक्राफ्ट माउंटेन में हमारा मिलना सबसे बड़ी गलती थी। और ऐसा कहते हुए जॉन कड़वाहट से स्माइल करता है और काफ़ी उदास होता है। और अचानक ही एशियन टाइम की काफ़ी सारी इमेजेस जॉन के दिमाग में आने लगती हैं और उसे लगता है जैसे ये सब कल ही हुआ हो। जो देखकर यूनियन तुरंत ही कहती है, तो क्या तुम्हें भी लगता है कि हमारी मुलाकात मैं सिर्फ एक गलती थी? तो फिर यहाँ क्यों हो, तुम चले जाओ। और ऐसा कहते हुए यूनियन की आंखें उदास हो गई होती हैं, मानो जैसे उसकी पूरा दिल ही हिल गया हो। तभी अचानक हवा में एक चाय के कप के गिरने की आवाज आती है और जॉन गायब हो जाता है। जो देखकर तो यूनियन अचानक ही अपना सिर उठाती है और दो कदम आगे बढ़ती है उस गायब हो रही फिगर को पकड़ने के लिए, लेकिन वो वहां पे नहीं होता। और अचानक ही यूनियन की आंखों से ले दनादन आंसू आने लगते हैं। साला कितना क्रूअल है अपना ठरकी। दोस्त अब यूनियन को उदास देखकर नायला न्यारन दूर से इसे देख रही होती, लेकिन वो तसल्ली देने के लिए आगे नहीं आ पाती, क्योंकि अब वो भी चाहती थी कि इस रिश्ते को और यहीं खत्म कर दिया जाए। आखिरकार वो लोग अब एक ही दुनिया में नहीं थे। हालांकि उनकी डेस्टिनी कुछ टाइम के लिए उनके साथ रहना, लेकिन इनका हमेशा के लिए साथ रहना ये इनकी डेस्टिनी शायद नहीं थी, इन्हें अलग होना ही था। दूसरी तरफ जॉन अभी भी वहीं पे खड़ा हुआ होता है, लेकिन उसकी पावर के साथ कोई भी उसे देख नहीं पा रहा होता। दूसरी तरफ जोयान हवा में यूनियन को देख रहा होता और उसे पता था यूनियन यह सब जो दिखावा कर रही थी ये उसके लिए भी काफ़ी क्रूअल था, वो खुद को ही दर्द दे रही थी। हालांकि ऐसा नहीं था कि जोयान यूनियन को ऐसा देखना चाहता था, या वो यूनियन को अपनी वाइफ के तौर पर इसलिए एक्सेप्ट नहीं करना चाहता कि क्योंकि उसके पास सिक्स वाइफ थी, बल्कि उसे अभी भी लग रहा होता है कि वो और यूनियन एक साथ खुश नहीं होंगे। लेकिन जॉन बस हर हालत में यूनियन को खुश देखना चाहता था, इसलिए जॉन तुरंत कहता है अफसोस, और अपने हाथ को लहराता है और यूनियन के दिमाग में एक लाइट चली जाती है, जहां यूनियन को एक सीन दिखाई देता है बारकाट माउंटेन में, जहां वो घायल होती है और एक लड़का उसे बचाता है। वो अपना नाम बदलकर याओ यान बताता है, जो एक नकली नाम था। यहीं से वो लोगों की कहानी स्टार्ट हुई थी। वो उसे हर हाल में प्रोटेक्ट करता है, उसके घावों को ठीक करता है, उसके लिए पर्पल स्प्रेड क्रिस्टल को कब्जे में लेता है, लेकिन बदले में वो अपनी पहचान की परवाह किए बगैर वो क्रिस्टल लेकर वहां से चली जाती है बिना उसे अलविदा कहे। और उसके बाद आवाज आती है, ऐसे दिखावा करो जैसे आज कुछ भी नहीं हुआ। और उसके बाद जो यान के हाथ में लाइट की एक बॉल दिखाई देती है जो यूनियन और जॉन के फोरहेड से निकलती है और जॉन की हाथ में इकट्ठा होती है। जॉन जानता था कि अगर ये यादें उसके साथ रहीं तो वो कभी भी खुश नहीं रह पाएगी, ना ही अच्छे से जी पाएगी। साथ ही जॉन के हाथ में अभी जो था वो यूनियन और उसकी मेमोरी थी, और जब तक जॉन इसे डिस्ट्रॉय कर देता है वो एक दूसरे के लिए अजनबी हो जाएंगे। हालांकि जॉन धीरे धीरे अपनी मुट्ठी को बंद कर रहा होता है और उसके दिल में चाकुएं चल रही होती हैं। हालांकि पहले जॉन को इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन अभी जॉन को काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा होता है। लेकिन तभी एक आवाज़ आती है, जो यान, मैं तुम्हारा ये नाम नहीं भूलना चाहती, मुझे बस इसे याद रखने दो। जब जॉन ने इन यादों को डिस्ट्रॉय करने का मन बना लिया था, यूनियन अपना चेहरा यूनियन अपना चेहरा उठाते हुए जो आंसू से ढका था जोर से चीखती है। हालांकि उसे नहीं पता था कि जॉन अभी भी यहाँ पर है या नहीं, लेकिन उसके दिल की फीलिंग्स और सेंसेस उसे बता रहे थे कि वो उसे कभी नहीं भूल सकती। लेकिन कोई चीज़ उस नाम को बार बार उसे भूलने के लिए मजबूर कर रही थी, इसीलिए वो चीखी थी। और जैसे ये बर्ड निकलते हैं, जॉन का बंद हो रहा हाथ अचानक ही रुक जाता है और अचानक ही जॉन यूनियन की तरफ देखता है। तब तो जॉन भी इमोशनल हो गया होता है और जॉन अचानक ही हवा में गायब हो जाता है। और इसके बाद यूनियन को अचानक ही कोई कसकर गले लगाता है और ऑब्वियसली यह जो यान होता है। यह जो यान का हाथ यूनियन की पतली कमर पे होता है और जो यान के होंठ यूनियन के होंठ पर, और एक फ्रेंच किस के साथ ये दोनों एक दूसरे से चिपक गए होते हैं। हालांकि इस टाइम पे यूनियन पीछे हटने का कोशिश तो करती है, लेकिन आखिरकार उसे फील हो जाता है कि यह सब कुछ बेकार है, वो पीछे नहीं हट पाती। वो अपनी आंखें खोलती है और देखती है तो ऑब्वियसली उसके सामने जो यान होता है और उसे ऐसा लगता है जैसे वो बीस्ट माउंटेन में लौट आई हो, सेम उसी टाइम के जैसे। और ऑब्वियसली यूनियन की बात ने जो यान को पूरी तरीके से हिला कर रख दिया होता है और जो यान ने तो यहाँ पे हर एक चीज़ को इग्नोर मार दिया होता है। साथ ही दूर से नालान यारान ये सब देख रही होती है तो वो तुरंत ही एम्बेरस होते हुए वहाँ से चली जाती है। और थोड़ी देर के बाद ये दोनों लोग एक दूसरे से अलग होकर एक दूसरे को देखते हैं, जो देखकर जॉन अचानक ही एम्बेरस हो जाता है और दो बार खांसते हुए अपना हाथ यूनियन की कमर से हटा लेता है। दूसरी तरफ यूनियन के तो गाल पूरी तरीके से लाल हो गए होते हैं, अभी तो बहुत कुछ लाल होगा। तभी जान कहता है यूनियन क्या तुम मेरी वाइफ बनोगी, और काफ़ी सॉफ्टनेस के साथ यूनियन को देख रहा होता है। साथ ही जान अब और ज़्यादा चूहा बिल्ली वाला खेल नहीं खेलना चाहता था, जिस पे यूनियन भी अपने कांपते हुए बॉडी के साथ अपना से हिला देती है। जिसके बाद वो तुरंत कहती है जोयान, जिसके बाद यूनियन कहती है जोयान चलो दिखावा करते हैं कि जैसे कुछ भी नहीं हुआ, ये ठीक है। और यहाँ पे झिझक रही होती है, साथ ही काफ़ी सीरियस तरीके से ऐसा कह रही होती है। हालांकि जॉन कुछ बोल नहीं वाला होता, लेकिन तभी यूनियन का जेड व्हाइट हैंड जॉन के मुंह को अचानक ही बंद कर देता है और तुरंत ही कहती है चिंता मत करो जियान, मैं अच्छे से रहूंगी और हो सकता है कि मुझे एक दिन मेरे लिए कोई सही इंसान मिल जाए, हम केवल फ्रेंड रह सकते हैं। और ऐसा कहते हुए यूनियन रोते हुए मुस्कुराने लगती है। साथ ही यूनियन को यहाँ पे एहसास हुआ था कि शायद ये जो यान के लिए उसके दिल में प्यार नहीं बल्कि एहसान था जो जो यान ने उससे किया उसे किया था, जो जान ने उस पर किया था। साथ ही अभी ये सब जोयान से कह देने के बाद यूनियन को थोड़ा सा रिलैक्स फील हो रहा होता है, जिस पे जॉन तुरंत ही कहता है यूनियन क्या तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहती। साथ ही जॉन थोड़ा सा टेंशन में भी होता है, हालांकि उसने कालीन से दोबारा शादी ना करने का वादा किया था, लेकिन ये इमोशनली अटैचमेंट जियो यान के दिल में थी जिसे वो हमेशा महसूस करता था और जान को उम्मीद थी कि कालीन इसे समझ सकती है। तभी यूनियन स्माइल करते हुए पीछे की तरफ मुड़कर जाने लगती है और अचानक ही उसके हाथ के एक स्लैश के साथ फूलों के बीच में एक मेज अपीयर होती है जिसमें वाइन रखी हुई होती है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है जोयान तो चलो मेरे साथ जाने से पहले आखिरी बार एक एक ग्लास पैक हो जाए। जो सुनकर तो जान का दिल कांप जाता है, क्या यूनियन उसके साथ मजाक कर रही थी? लेकिन यूनियन को ऐसा देखकर जॉन को थोड़ा सा रिलैक्स फील होता है और वो तुरंत ही बैठ जाता है। जिसके बाद यूनियन तुरंत ही दो कप वाइन जान और अपने लिए निकाल लेती है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव होती है। जिसके बाद वो जोयान की तरफ वाइन बढ़ाते हुए कहती है ये वाइन आपके लिए, मुझे एमेथिस्ट विंड लायन किंग से बचाने के लिए। जो सुनकर जोयान काफ़ी आलसी और सुस्त तरीके से उस गिलास को पकड़ लेता है। जिसके बाद यूनियन तो सीधा ही जोयान को इग्नोर करके अपनी वाइन में बिजी हो जाती है और जोयान यूनियन को ऐसा देखकर काफ़ी हैरान होता है। जोयान अभी भी कंफ्यूज है कि उसे उससे प्यार है या नहीं है, वो उसे पाना चाहती है या नहीं। लेकिन यूनियन को वाइन के एक घूंट के साथ सभी चीज़ों को भुलाता हुआ देखकर जान जोर से हंसते हुए कुछ नहीं कहता और तुरंत ही वाइन पीने लगता है। जिसके बाद जान कहता है मुझे धन्यवाद देने की कोई जरूरत नहीं, उस टाइम पे मेरे भी मेरे भी खुद के कुछ मोटिव थे। मैं चाहता था कि एक पावरफुल डाओ हुआंग लेवल का वॉरियर मैं उसके ऊपर एहसान करूं और ये जोखिम लेने लायक था। साथ ही ये लोग ऐसे बात कर रहे होते हैं जैसे जो कुछ भी हुआ वो सब कुछ भूल गए और वो उदासी भरा जो माहौल होता है जल्द ही एक हंसी और ठहाके में बदल जाता है। तभी जो यान कहता है यूनियन आपने उस टाइम पे कहा था अगर मैंने आपको इग्नोर कर दिया होता और आपकी बॉडी पर कब्जा कर लिया होता, मतलब समझ रहे हो ना, गुफा में लाइन बीच से जब यूनियन इंजर्ड हो गई थी तो चोटों का इलाज करते हुए जॉन अगर कोई और इलाज कर देता, वो जॉन कह रहा है, तो क्या हमारा जो एंडिंग होता है ये पूरी तरीके से अलग नहीं होता? और ऐसा कहते हुए जॉन यूनियन को देखते हुए स्माइल करने लगता है, जो देखकर यूनियन तुरंत जॉन की तरफ उंगली से इशारा करते हुए गुस्से से कहती है अगर तुमने वास्तव में ऐसा किया होता तो मुझे डर है कि तुम मेरी तलवार के आगे मर गए होते और इसके बाद दुनिया में कोई भी फ्लेम एम्परर जियो यान अपीयर नहीं होता। जो देखकर जॉन कहता है मुझे खुशी है कि उस टाइम पे मैं समझदार था और बाल बाल बच गया।
तभी यूनियन भी जो यान के कप में वापस से वाइन भर देती है और तुरंत ही कहती है क्योंकि आपने ऐसा सोचा इसलिए आपको तीन कप वाइन और पीनी पड़ेगी, ये आपकी पनिशमेंट है। जो सुनकर जॉन कहता है बस अरे यार ये पनिशमेंट तो मैं पूरी जिंदगी लेने को तैयार हूँ। तभी यूनियन कहती है आपको इस वाइन को और इसके इफेक्ट को कम करने के लिए डुकुई का इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं है, बल्कि तुम्हें फुल नशे में आना होगा। साथ ही इस जो फ्लावर वाइन है इसमें अल्कोहल की मात्रा काफ़ी हाई है। और ऐसा कहते हुए तो यूनियन की आंखें पहले से ही नशे में झूल रही होती हैं, जो देखकर जॉन भी तुरंत ही वेटल कुई को शांत करते हुए दे दनादन इन ग्लासों को पीता है और नशे में धुत हो जाता है और तुरंत ही कहता है यूनियन मैं रोना चाहता हूँ। जो देखकर यूनियन तुरंत ही कहती है तुम क्यों रोना चाहते हो, तुम तो अब बड़े हो गए हो, तुम एम्परर यान हो, फ्लेम एम्परर, तुम नहीं रो सकते वरना पूरी दुनिया तुम पे हंसेगी, तुमको हंसना होगा, हंसो। जो देखकर जो यान भी जोर जोर से हंसने लगता है। और इस टाइम पे इन दोनों का क्या कनेक्शन है एक दूसरे से, ये इन दोनों को ही समझ नहीं आ रहा था। साथ ही वाइन पीने के इस पूरे टाइम प्रोसेस में इन्हें यह भी नहीं पता था कि इन्होंने कितनी वाइन पी ली। साथ ही ये तो ठीक ही ठीक था, उन्हें ये भी नहीं पता था कि कितनी देर तक वाइन पी। साथ ही जो यान के जाने के बाद यूनियन याद करती है कि उन्होंने काफी सारी बातों पे बात की थी, जिसमें से कभी वो एक दूसरे के ऊपर नाराज हुए तो कभी हंसे। जिसके बाद यूनियन तुरंत ही कहती है क्या जियान तुम्हें जाना है? जिस पे जियान कहता है हाँ मुझे जाना होगा, मैं अभी भी नहीं रुक सकता, कुछ जरूरी चीजें हैं। जो देखकर यूनियन तुरंत ही कहती है तुम्हें इतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना क्यों पसंद है, क्या ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे बगैर ये दुनिया खत्म हो जाए, तुम ही हर बार आगे क्यों जाते हो, क्या ये थका देने वाला नहीं होता? यहाँ यूनियन जियान को दे दनादन दे दनादन डांट रही होती है कि हर बात पे तुम ही आगे क्यों, जिस पे जियान भी हेल्पलेस तरीके से एम्बेरस होते हुए कहता है मुझे भी नहीं पता, इतनी खतरनाक सिचुएशन में मैं अपने आप आगे कैसे आ जाता हूँ, लेकिन मुझे दुनिया के खत्म होने का कोई डर नहीं, मुझे डर है उन लोगों को खोने का जो मेरे लिए ज़रूरी हैं। मैं बस उन्हें बचाना चाहता हूँ जिनसे मैं प्यार करता हूँ। जो यान की बात को सुनकर तो यूनियन एक पल के लिए पूरी तरीके से शौक रह जाती है और अपने सामने जो यान को देख रही होती है उसे एहसास होता है कि अब ये लड़का वो लड़का नहीं था जिससे वो पहले मिली थी। साथ ही वो अब एक फादर और एक हस्बैंड भी था जिसे अपनी सारी जिम्मेदारियां उठानी थी और वो रोक नहीं सकता। तभी यूनियन कहती है तुम अभी भी नशे में नहीं हो, तुम कितनी वाइन पी सकते हो? जो देख के जॉन तुरंत कहता है ये आखिरी बार है जब मैं तुम्हारे साथ पी रहा हूँ तो मैं नशे में कैसे हो सकता हूँ? जिस पे यूनियन कहती है किसी बारे में चिंता मत करो, बस पीते जाओ। और देखते ही देखते इन लोगों की आवाज़ें चारों तरफ गूंज रही होती हैं, सभी नशे में धुत होते हैं और नायलान यारान इन दोनों को देखकर काफी काफी हैरान होती है। उसे समझ में नहीं आता है कि आखिरकार इन लोगों के बेहोश होने से पहले इन्हें कितना टाइम। जिसके बाद नायलान यारान उन लोगों को फ्लावर सेक्ट में अलग अलग उनके जगहों पर भेज देती है। जहाँ जियान को कब होश आता है उसे पता भी नहीं था, लेकिन इसके बाद वो यूनियन को गुड बाय कहता है बिल्कुल एक फ्रेंड की तरह और वहां से चला जाता है। और जियामा एम्पायर की तरफ से जियान सीधा ही आगे बढ़ने लगता है। साथ ही जियामा एम्पायर पहले से ज़्यादा नहीं बदला था, लेकिन इसमें काफ़ी सारे चेंजेस आए थे। बेशक जियान को इसकी बिल्कुल भी परवाह नहीं थी, बल्कि वो बीस्ट माउंटेन के आगे एक छोटे से शहर किंगसिन टाउन को देख रहा होता है, जहाँ पे एक मेडिकल क्लिनिक होता है जो कि अब काफ़ी बड़ा हो गया होता है। साथ ही इस मेडिसिनल क्लिनिक के कारण यह जो सिटी थी वो भी काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर चुकी थी और यहाँ पे हर दिन लोगों की एक लंबी लाइन लगी रहती थी जो कि अपने लिए ट्रीटमेंट का वेट कर रहे होते हैं। तभी जो यान भी उस जगह को देखते हुए अपने दिल में आ रहे तरह तरह के थॉट्स तुरंत ही साइड हालांकि जॉन ने अपने दिल में अब यूनियन के लिए पनप रही फीलिंग्स को साइड में लगा दिया था, लेकिन अभी भी वो अपने दिल को नहीं समझा पा रहा था। और शायद ये फर्स्ट टाइम ब्रेकअप वाला पेन था जो जॉन को कुछ दिनों तक तो झेलना ही होगा। और ऑब्वियसली जॉन को पता था यूनियन को भी ये चीज़ फील हो रही होगी, लेकिन ये अच्छी बात है। साथ ही जॉन के लौटने की खबर पहले ही पूरे डुइकी कॉन्टिनेंट में फैल चुकी थी और अगर वो अपने बाकी लोगों से नहीं मिलता तो ये भी उन लोगों को बुरा फील करा सकता था। इसलिए जॉन अचानक ही हवा में गायब होता है और इसके बाद वो मेडिकल क्लिनिक जहाँ पे काफी सारे लोग आ रहे होते हैं उसके सामने अपीयर होता है। साथ ही किंगसन टाउन इस टाइम पे एक अनजान सी सिटी लग रही होती है जहाँ पे चारों तरफ मर्सेनरी ट्राइब्स के सोल्जर घूम रहे होते हैं। साथ ही यह काफी बड़ा था और यहाँ पे लिटिल फेरी डॉक्टर की जो रेपुटेशन थी वो काफी ग्रेट थी। यहाँ तक कि पूरी जियामा एम्पायर में भी काफी सारे लोग यहाँ पे पिल और मेडिसिन और ट्रीटमेंट मांगने के लिए आते थे। लेकिन बेशक इन लोगों का मेन मोटिव तो लिटिल फेरी डॉक्टर को देख लिटिल फेरी डॉक्टर को देखना होता था। लेकिन लिटिल फेरी डॉक्टर हर दिन केवल 20 लोगों को ही देखती थी, चाहे कोई कितना भी अमीर और पावरफुल क्यों ना हो। लिटिल फेरी ने कभी भी इस रूल को चेंज नहीं किया था और इसीलिए लोगों को यहाँ पे रुकना पड़ता था और इन्हीं लोगों के रुकने के कारण ही किंग्स इन टाउन की ग्रोथ हाई हो गई थी। इस टाइम पे अभी मॉर्निंग का टाइम होता है और आसमान में सूरज चमचमा रहा होता है और इसके मेडिकल के सामने भीड़ लगी हुई होती है, लेकिन यहाँ कोई भी लड़ाई नहीं हो रही होती क्योंकि किसी ने भी लिटिल फेरी द्वारा डिसाइड रूल को वायलेट करने की हिम्मत नहीं की थी। हालांकि लिटिल फेरी डॉक्टर लोगों को बचाती है, लेकिन वो लोगों को मार भी सकती है और जब वो लोगों को मारती है तो उनमें से किसी की बॉडी की हड्डियां तक नहीं बचती। इसीलिए लोग यहाँ पे अपनी पावर का शो ऑफ बिल्कुल भी नहीं करते और चुपचाप लाइन में खड़े रहते हैं। हालांकि तभी एक आवाज़ आती है, आज 20 लोग हो चुके हैं तो कृपया कल आइएगा। और ये आवाज़ इतनी मीठी होती है कि सुनकर किसी की भी आत्मा कांप जाए और इस आवाज़ को सुनकर हर कोई झुंझलाते हुए मेडिसिनल सेंटर से बाहर चला जाता है कल आने के लिए। हालांकि जब ये सभी लोग जा रहे होते हैं तो केवल एक पर्सन ही वहाँ पे अभी भी खड़ा हुआ होता है और सेंटर की तरफ जा रहा होता है। तभी एक बंदा तुरंत कहता है, अरे भाई क्या तुम रूल नहीं जानते? लिटिल फैली द्वारा ट्रीटमेंट किए जाने वाले लोगों की क्वांटिटी आज पूरी हो चुकी है और अगर ये पूरी नहीं भी है तो भी तुम्हें लाइन में लगना चाहिए। ये देखकर कि ये पर्सन अलग से सेंटर में जा रहा है, सभी लोग काफी ज्यादा गुस्से से जॉन को देख रहे होते हैं। उन्हें लग रहा होता है कि ये इतनी उड़ी में क्यों है, कुछ ने तो अपनी बैटल कोई भी एक्टिवेट कर ली होती कि साले अभी यहीं पे पेल के फेंक देंगे। लेकिन कोई भी यहाँ पे एक्शन लेने का और रिएक्शन देने का काम बिल्कुल भी नहीं करता क्योंकि इस जगह पर अटैक करना मना था। ऑब्वियसली ये बंदा जो यहाँ के रूल्स को नहीं समझता, लिटिल फेरी डॉक्टर उसे अपने हाथों ही मार देगी। इसलिए वो लोग काफी ज्यादा उदास तरीके से जॉन को देख रहे होते कि बस ये मरने वाला है। तभी जॉन तो सीधा ही मेडिसिन हॉल के अंदर जाकर लिटिल फेरी डॉक्टर के सामने बैठ जाता है। दूसरा लिटिल फेरी डॉक्टर जो अभी भी अपना सिर नीचे क्यों है पिल फॉर्मूलों को सुलझा रही होती है, उसकी वो अचानक ही थोड़ा सा सिकुड़ जाती है और वो तुरंत ही कहती है आज के लोग पहले ही कंप्लीट हो चुके हैं तो कृपया कल आइएगा। साथ ही उसकी आवाज़ में थोड़ी सी नाराजगी भी होती है। तभी एक आदमी तुरंत ही चिल्लाते हुए कहता है, अबे गधे, क्या तुमने उसकी बात नहीं सुनी? लिटिल फेरी डॉक्टर ने तुम्हें बाहर निकलने के लिए कहा है। वो आदमी जो रूल्स को नहीं समझता, चलो लिटिल फेरी डॉक्टर के लिए उसे सबक सिखाएं। जो देखकर तो बीस के बीसों लोग कहते हैं हाँ हाँ हम तैयार हैं। हालांकि तभी एक आवाज़ आती है, क्या आज मैं इन लोगों को देख सकता हूँ? और उसकी आवाज़ के साथ ही तो पूरे ही बाहर के लोग गुस्से में चिल्लाते हुए कहते हैं, अरे बास्टर्ड, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हमारी लिटिल फेरी डॉक्टर के साथ छेड़छाड़ करने की, क्या तुम मरना चाहते हो? यहाँ तो सभी लोग अपनी मुट्ठियां कसने लगते हैं और जो यान की तरफ बढ़ने लगते हैं। दूसरी तरफ जो यान तो कुर्सी में पावरलेस होकर बैठा हुआ होता है और बिल्कुल एकदम शांत लग रहा होता है। दूसरी तरफ जो यान की आवाज सुनने के बाद लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही अपना चेहरा ऊपर उठाती है और जियान को देखते हुए पूरी तरीके से हैरान रह जाती है और अचानक ही उसके उदास चेहरे पे एक प्यारी सी स्माइल आ गई होती है। और लिटिल फेरी डॉक्टर की इस प्यारी सी स्माइल के साथ उसके सुंदर से चेहरे को देखकर हर कोई चौंक गया होता है कि लिटिल फेरी डॉक्टर वास्तव में इस लड़के को देखकर स्माइल कर रही है। और ये देखकर तो फिर कोई भी आधा कदम आगे बढ़ाने और चूचा करने की भी हिम्मत नहीं करता। उन्हें समझ में आ गया था कि शायद ये लड़का लिटिल फेरी डॉक्टर का है, क्या है तो ये तुम्हें पता है। साथ ही ये लोग लिटिल फेरी डॉक्टर के फैमिली लोगों से दूर ही रहते थे, क्योंकि जितने भी लिटिल फेरी डॉक्टर के फैमिली लोग थे जिन्हें वो जानती थी, वो सभी लोग खतरनाक लोग थे जो अपनी अपनी जगह पर काफ़ी हाई लेवल पर थे। लेकिन उन्हें विश्वास नहीं था कि लिटिल फेरी डॉक्टर इतनी प्यारी स्माइल के साथ जॉन को देखेगी। तभी लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही कहती, तुम वापस आ गए जियो यान। और ये नाम जो उसने लॉन्ग टाइम से अपनी जुबान पे नहीं लाया था, बिना किसी हिचकिचाहट के वो आज इसे ले रही होती है और उसके मुंह से निकलते हुए ये नाम बिल्कुल भी अजीब नहीं था। तभी यान कहता है, हमें काफ़ी टाइम हो गया मिले हुए लिटिल फेरी। और ये दो ओल्ड फ्रेंड की तरह होते हैं जो कई सौ सालों से नहीं मिले थे, लेकिन जब वो मिले तो बिना किसी अजनबी की तरह बिल्कुल ऐसे मिलते हैं जैसे वो कल ही मिले हों। तभी यान कहता है, क्या तुम अभी भी अकेली हो? जो देखकर लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही अपनी आंखें नीचे कर लेती है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि जान उसकी आंखों में कुछ भी देखकर पता लगाए कि वही है जो अभी भी उसके दिल और आंखों में है। साला जान को अच्छे से पता था कि लिटिल फेरी डॉक्टर के पास रेपुटेशन है, पावर है और ऐसे काफ़ी सारे लोग होंगे जो उस पर क्रश भी रखते होंगे, लेकिन लिटिल फेरी डॉक्टर ने कभी किसी पे ध्यान नहीं दिया। और ऐसा शायद इसलिए था क्योंकि कोई पहले ही उसकी आंखों में बस चुका था, तो ये आंखें अब किसी के लिए नहीं उठती थी। हालांकि काफ़ी देर तक सोच विचार के बाद लिटिल फेरी डॉक्टर कहती है हाँ, जिस पे जोहान भी उदास होते हुए स्माइल करता है और तुरंत ही कहता है कि क्या मैं इतना अच्छा हूँ कि आप किसी और को पसंद नहीं करती। और जान के इतना कहने पर तो लिटिल फेरी डॉक्टर के गाल लाल हो गए होते हैं और वो बस जो यान को देख रही होती है। दूसरी तरफ सेंटर के बाहर तो लोग जान की बातें सुनकर चिड़चिड़ाते जा रहे होते हैं कि साला हमारा है वो, ऐसा कैसे कर सकते हो यार। तभी जान खड़े होकर धीरे धीरे सभी की नजरों के सामने मेडिसिन हॉल के बाहर आता है और इसके बाद अपने सामने की तरफ जगह को देखते हुए वो तुरंत ही कहता है, लिटिल फेरी क्या ये हमारे सामने की मेडिसिन वैली नहीं है? क्या तुम मेरे साथ वहाँ टहलने चलोगी? जिसमें यहाँ के सभी लोग अंदाजा लगा लेते हैं कि वो लिटिल फेरी डॉक्टर के साथ पर्सनल टाइम स्पेंड करना चाहता है, इसलिए सभी लोग और भी ज़्यादा गुस्से से जान को देख रहे होते हैं। बहन की घोड़ी, आई मीन बहन के घोड़ों, क्या तुमने उसका नाम नहीं सुना? सालो वो फूक देगा तो हड्डियां नहीं क्लीन बह जाएगा तुम लोगों का। दूसरी जो यान लिटिल फेरी डॉक्टर को देख रहा होता है और लिटिल फेरी डॉक्टर अपने दिल में यही सोच रही होती है कि क्या करे, एक्सेप्ट करे ना करे, करे ना करे। हालांकि काफी देर तक सोचने के बाद वो खड़ी हो गई होती है। साथ ही उसने व्हाइट कलर के कपड़े पहने होते हैं और उसके बाल सिल्वर कलर के होते हैं और ऑब्वियसली ये बिल्कुल एक परी की तरह ही लग रही थी। और वो तुरंत ही धीरे धीरे जियान की तरफ आते हुए कहती है, ठीक है चलो चलते हैं। और तुरंत ही हल्के से अपना सिर लाती है और हॉस्पिटल के बाहर जो यान के पीछे आ जाती है। और देखते ही देखते ये दोनों लोग मेडिसिन सेंटर से गायब हो गए होते हैं, जो देखकर सभी लोग तुरंत ही कहते हैं, साला कोई आया और उड़ा के ले गया, अब तो कोई भी उम्मीद नहीं, हमारा कुछ नहीं हो सकता, सब खत्म हो गया। आखिरकार वो कौन है जो हमारी छोटी लिटिल फेरी डॉक्टर का दिल जीत गया?
लेकिन मैंने तो पचास सालों तक इंतजार किया है, मैं इसे एक्सेप्ट नहीं कर सकता। लोग एक दूसरे से ऐसा कह रहे होते हैं। दूसरी तरफ लिटिल फेरी डॉक्टर और जोहन मेडिसिन क्लिनिक मेडिसिन सेंटर से धीरे धीरे आगे की तरफ जा रहे होते हैं। साथ ही लिटिल फेरी डॉक्टर को देखता है तो ऐसा लग रहा था कि टाइम का इसके ऊपर बिल्कुल भी इफेक्ट नहीं पड़ा, जैसे ये पहले थी वैसे ही स्मार्ट आज भी होती है। जिसके बाद जॉन कहता है ये लोग जो आपके मेडिसिन सेंटर में आते हैं मुझे लगता है ये सब के सब शराबी हैं, बशर्ते ये बाय नहीं आपकी ब्यूटी के नशे में है। देख रहे हो साला कॉम्प्लीमेंट मारना सीख गया अपना ठरकी, मस्त लाइन मारी है भाई, ये तो मैं लिख लूंगा। क्या लाइन थी? हाँ ये लोग जो तुम्हारे सामने खड़े हुए हैं लगता है सब शराबी हैं, बशर्ते बाइन के नहीं तुम्हारी ब्यूटी के। मैं तो सीख गया, मैं सीखेगा भाई अब ये कि मैं कहीं ना कहीं चिपकाएगा ये लाइन, तुम लोग भी लिख के चिपका दो। जान की बात को सुनकर लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही अपना मुंह बंद करके हंसने लगती है और उसके बाद वो तुरंत ही कहती है जब आप मुझे नहीं चाहते तो क्या आप दूसरों को भी मुझ पर एहसान जताने की कोशिश नहीं करने देंगे। लिटिल फेरी डॉक्टर की बात को सुनकर जॉन तुरंत ही एम्बेरस होकर अपना सिर खुजलाने लगता है। हालांकि लिटिल फेरी डॉक्टर जॉन का आंसर सुनना चाहती थी लेकिन जॉन कुछ भी नहीं कह रहा था, इसलिए बेचारी अपने होंठ काटती है और चुपचाप जॉन की तरफ देखने लगती है। दूसरी तरफ देखते ही देखते ये दोनों ही लोग बारकाट माउंटेन के पीछे मेडिसिन वैली में आ गए होते हैं, जो कि अभी पहले जैसी ही वैली थी। यहाँ रंग बिरंगे फूल खिले हुए होते हैं और वाकई ये जगह काफी खूबसूरत थी, काफी शांत, काफी आरामदायक, जिसके कारण वो लोग तुरंत ही वो टाइम याद करते हैं जब ये दोनों छोटे थे और इस जगह पर मिले थे। और लिटिल फेरी डॉक्टर के दिल में ये सीन एक एक करके आने लगते हैं और इन सभी को याद करके लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही चुपचाप जॉन की तरफ देखते हुए एक प्यारी सी स्माइल पास करती है। जिसके बाद लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही कहती है बहुत सुंदर है और स्माइल करते हुए जॉन को देखते हुए कहती है हालांकि ये जगह हमेशा ही फूलों से घिरी रहती थी और हमेशा ही सुंदर रहती थी, लेकिन आज ये जगह इसलिए लिटिल फेरी डॉक्टर के लिए सबसे सुंदर होती है क्योंकि आज जो यान उसके साथ यहाँ पे था। साथ ही मेडिसिन वैली के नीचे एक छोटा सा लकड़ी का घर भी होता है जो काफी सारी बाइनों से घिरा हुआ होता है। तभी लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही कहती है जॉन क्या आपको अभी भी वो टाइम याद है जब हम वहाँ थे, और ऐसा कहते हुए वो उस घर की तरफ इशारा करती है और मुस्कुराते हुए जॉन की तरफ देखते तो जॉन भी अपना सिर हिला देता है, वो भला उसे कैसे भूल सकता था। और इसके बाद लिटिल फेरी डॉक्टर तुरंत ही आगे की तरफ दौड़ने लगती है तो जॉन भी उसके पीछे पीछे जाने लगता है और लिटिल फेरी डॉक्टर जॉन के आलसी बिहेवियर को देखकर तुरंत ही उसका हाथ पकड़ लेती है और जॉन को खींचने लगती है। और उसके बाद दोनों ही लोग आसमान की तरफ मुंह करके जमीन में फूलों पर लेट जाते हैं। जिसके बाद लिटिल फेरी डॉक्टर कहती है जॉन तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, अगर ये तुम नहीं होते तो मैं बहुत पहले ही पॉइजन से मर चुकी होती। और उस टाइम पे लिटिल फेरी डॉक्टर जो कि अपने पॉइजन कॉन्स्टिट्यूशन के कारण लगभग मरने ही वाली थी, जॉन ने उसे बचाया था और उसे उसकी उदास लाइफ से बाहर खींच लिया था। लिटिल फेरी डॉक्टर जॉन के इस एहसान को और काइंडनेस को चुकाना चाहती थी और उसे समझ में आ गया था कि जॉन के लिए सबसे अच्छी चीज़ यही होगी कि वो जॉन को कभी भी परेशान ना करे और उसकी लाइफ में इंटरफेयर ना करे। इसलिए लिटिल फेरी डॉक्टर ने अपनी सारी फीलिंग्स को अपने दिल में सबसे गहरे पे छिपा कर रखा हुआ होता है। तो चलो गाइस इस एपिसोड को अब यहीं पे एंड करते हैं और नेक्स्ट एपिसोड में हम देखेंगे कि क्या होने वाला है, क्योंकि दिवाली की साफ सफाई में अब मुझे लगना पड़ेगा। तो चलो पंखा साफ करते हैं। Bye bye three family.